को मेरा प्रणाम। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और व्यस्त होंगे। मित्रों, आज बात करेंगे Spider_Lily की, Hymenocallis_littoralis। Amaryllidaceae फैमिली का ये प्लांट है और हाईली medicinal है। इसके अंदर बहुत सारे अल्कलाइड पाए जाते हैं। मुख्यतः मित्रों, इसके अंदर लाइकोरिन नाम का एक अल्कलाइड पाया जाता है जो कि पायरोफेनेंथ्रिन अल्कलाइड है, जो एंटीवायरल, एंटी कैंसर और एंटी रिट्रोवायरल, एंटीमाइटोटिक एक्टिविटी रखता है। एंटीवायरल एक्टिविटी की मैं बात करूं तो ख़ासतौर से पोलियो वायरस के लिए, मीजल्स और हर्पीज़ के लिए, इन तीनों के लिए ये बहुत अच्छा प्लांट कार्य करता है। पेनक्रेटिस्टेटिन नाम का एक आइसोक्विनोलिन अल्कलाइड भी पाया जाता है, जिसके अंदर एंटी नियोप्लास्टिक एक्टिविटी रखता है और उसके अंदर प्रोस्टाटाइटिस और यूटेराइन फिब्रॉइड से हमें निजात दिलाने की क्षमता भी होती है। वंडरफुल प्लांट है। मित्रों, इस पत्र का पेस्ट बनाकर और उसमें castor oil lukewarm condition में मिलाकर अगर आप लगाएंगे तो कटीसूल, जिसको लुम्बेगो कहते हैं, उसमें भी गुणकारी होता है, विशेष लाभ। Amaryllidaceae फैमिली का ये प्लांट है। इसके अंदर कंद पाया जाता है और वाइट कलर के सुंदर फ्लावर्स आप देख रहे होंगे। बहुत ही सुंदर ये प्लांट है। गमलों में आप इसको लगा सकते हैं, ट्यूबर के माध्यम से propagation कर सकते हैं। इस प्लांट के ट्यूबर्स और इस प्लांट के leaves जो आप देख रहे हैं, औषधीय गुणों के लिए विशेष रूप से उपयोग में लाए जाते हैं। इसके फ्लावर्स क्योंकि हर सीज़न में नहीं हो आ पाते हैं, तो आप इसके पत्र का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। प्लांट के अंदर विभिन्न प्रकार के antioxidants और फ्लेवोनॉइड्स पाए जाते हैं। आयो जानें किस प्रकार से हम इसको उपयोग में ला सकते हैं। मित्रों, इसके जो leaves आप देख रहे हैं, इसमें पाए जाने वाले जो मेटाबोलाइट्स होते हैं, उनको एक्सट्रैक्शन करने के लिए हमें इनको तेल को कुनकुना करके इसके ऊपर लगा लें ताकि इसका एक्सट्रैक्शन बढ़ जाए और आप इसकी पट्टी कर लें। देखेंगे कि घुटनों की जो समस्याएं हैं, जॉइंट पेन की जो समस्याएं हैं, आसानी से दूर हो जाती हैं। इस प्लांट के जो पत्र हैं, इसका आप सुरस बना लीजिए। दो से तीन बूंदें जब आप कान में डालेंगे तो कान का दर्द आसानी से दूर हो जाता है। ना केवल दूर हो जाता है, कान में अगर कोई इन्फेक्शन है, फंगल इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, तो वो भी दूर हो जाता है। इस प्लांट के नीचे पाया जाने वाला जो कंद है, उसमें वॉमिटिंग को लाने वाली, उल्टी को लाने वाली क्षमता होती है। अगर ज़्यादा मात्रा में कुछ टॉक्सिन्स का सेवन हो चुका है या फिर पॉइजनस फूड खा लिया है, ऐसी कोई समस्या है, वॉमिटिंग को हम लाना चाहते हैं, तो।
इसके कंद का जूस बनाकर 10 से 15 एमएल पिलाना चाहिए। अड़ूसा और आईपीकैक कुहाना एक प्लांट होता है, आईपीकैक भी कहते हैं। ये दोनों ही वॉमिटिंग को इंड्यूस करके, यानी कि उल्टी को लाकर टॉक्सिन्स को शरीर से निकालने का कार्य करते हैं। तो ये नेचुरल उल्टी को लाने वाला भी प्लांट है, जो शरीर के अंदर रक्त पित्त की अगर समस्या बढ़ जाती है या टॉक्सिन्स ज़्यादा हो जाते हैं तो वॉमिटिंग करके टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है। कई बार छोटे बच्चों को कफ बहुत ज़्यादा हो जाता है तो उल्टी के माध्यम से कफ को पतला करके निकालने की क्षमता भी इस प्लांट के अंदर होती है। इस प्लांट के पत्र का लेप बनाकर स्किन में कहीं खुजली की समस्या हो, प्रुराइटिस की समस्या हो, रेडनेस की समस्या हो, वहाँ भी इसका पेस्ट बनाकर हम लगा सकते हैं। इसके फ्लावर्स को आप इकट्ठा करके चूर्ण बना के रख लीजिए। फ्लावर्स पित्त के शमन के लिए आप रात को पाँच ग्राम इसका चूर्ण पानी में भिगो दीजिए और सुबह उसको पी लीजिए। धीरे धीरे पित्त का ये शमन करता है। मित्रों, जो आप देख रहे हैं ये इसके सूखे हुए फ्लावर्स हैं। इसको आप इकट्ठा करके इसका चूर्ण बना के रख सकते हैं। इसका चूर्ण विशेष उपयोगी है और कोशिश ये करें कि आप इसकी शेड ड्राइंग करें। शेड ड्राइंग से औषधीय गुणवत्ता बनी हुई रहती है। विशेष गुणकारी ये प्लांट है। नीचे कंद के माध्यम से आप इसका propagation कर सकते हैं। बाल अगर सर पे कम हो गए हों तो इसका पेस्ट बनाकर बालों को लाने के लिए भी आप स्कैल्प के ऊपर लगा सकते हैं। आसानी से नए घने काले बाल आ जाते हैं। बहुत अच्छा ये प्लांट है। साथियों, ये प्लांट न केवल medicinal है बल्कि ऑर्नामेंटल भी है। गमले में आसानी से लग जाता है और मेरा तो सबमिशन ये होगा कि आप इसे ऑर्गेनिकली कल्टीवेटेड अवस्था में अगर है तो ही इसका ज़्यादा बेहतर परिणाम आ सकते हैं। कई बार रोड साइड पे लगा हुआ होता है, हैवी मेटल्स का ये कंद के अंदर अकुमुलेशन हो जाता है, तो उससे बचने के लिए आप अपने गमलों में ऑर्गेनिकली कल्टीवेट इस प्लांट को कीजिए ताकि इसकी औषधीय गुण बने हुए रहें और हैवी मेटल्स की पॉइजनिंग आपको ना हो। ये जानकारी आपको पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। फिर मिलेंगे नए प्लांट के साथ। आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।